जी, अभी बातचीत चल रही है, पूरा फैसला हुआ नहीं है, तो हम वेट करते हैं और इंतज़ार करते हैं। पर जब ये खबर कल आई तो नाराज़गी बहुत हुई थी हमारे पूरे काडर को। लोग कहते हैं अहमद पटेल का परिवार, तो अहमद पटेल का परिवार ना कि सिर्फ मेयर फैज़ल हैं, पर अहमद पटेल का परिवार पूरा कांग्रेस का संगठन है, ख़ास करके भरूच में। तो कहीं ना कहीं उनको एक आशा थी कि क्योंकि हमारा परिवार इन्वॉल्व है तो ये सीट कांग्रेस के पास ही रहेगी, बट जब ये खबर सुनने में आई तो बहुत नाराज़ हुए थे लोग और बहुत ही डीमोरलाइज थे। पर बातचीत अभी चल रही है और अभी कोई पूरा फैसला निर्णय नहीं हुआ है, तो हम पूरी उम्मीद रखते हैं और हमारे को पूरी अपेक्षा है हाईकमांड से, कांग्रेस पार्टी से। आज हमने सुना है कि हमारे जो लीडर हैं राहुल गांधी जी, उन्होंने भी आपत्ति जताई है ये सीट को कांग्रेस पार्टी से हटा के आम आदमी पार्टी को दे देने पर। तो हम पूरी उम्मीद रख रहे हैं कि ये एक सीट कांग्रेस के साथ ही रहेगी। देखिए, ये सारे जो फैसले होते हैं इसमें बहुत बारीकियां देखनी पड़ती है, तो हर चीज़ पे तो हम कमेंट नहीं कर सकते। लार्जर इंटरेस्ट ज़रूर देख रहे हैं हम इंडिया अलायंस का। हम लोगों ने अपनी तरफ से, अपने डिस्ट्रिक्ट की तरफ से जो आपत्ति जताई है, ऑब्जेक्शन दिया है, वो हमने बता दिया है। हमें लगता है कि ट्रेडिशनली ये कांग्रेस की ही सीट है और कांग्रेस के हक में आनी चाहिए, पर अब ऊपर लेवल पे क्या ये लोग तय करते हैं वो तो हाईकमांड ही जानता होगा, तो हम इंतज़ार कर रहे हैं।
आप लोगों को उम्मीद है कि भरूच सीट आप लोगों को मिल सकता है, यानी कि कांग्रेस परिवार जो वहाँ पर है उसको मिल सकता है?
देखिए, कांग्रेस का वहाँ पे काडर है, कांग्रेस का वहाँ पे बेस है। अहमद पटेल की सीट इसलिए कहते हैं ना ही क्योंकि लोकसभा को माइंड में रख के, पर तीन टर्म लोकसभा, छः टर्म राज्यसभा में रह के उन्होंने भरूच को सांसद में रिप्रेजेंट किया है पैंतालीस वर्ष।
जी।
तो एक तरीके से कांग्रेस ने जो विकास किया है उस सीट पर और कांग्रेस का जो संगठन है, हमारा बेस है, इसी वजह से आम आदमी पार्टी गठबंधन करना चाहती है। अगर गठ गठबंधन नहीं करेंगे तो उनके लिए मुश्किल होगा, क्योंकि आम आदमी पार्टी का वहाँ पे काडर नहीं है, बेस नहीं है। एक असेंबली, सात असेंबली आते हैं भरूच लोकसभा में, जिसमें एक असेंबली से हमारे चैतर भाई वसावा आम आदमी पार्टी की जो कैंडिडेट है वो जीते हैं, पर बाकी छः असेंबली में कोई प्रेजेंस नहीं है। तो गठबंधन इसीलिए करना चाहते हैं ख़ास करके इस सीट पर, क्योंकि उनको कांग्रेस के काडर और कांग्रेस के वोटर और कांग्रेस के सपोर्ट की ज़रूरत है। पर अगर हमारा ही बेस इतना स्ट्रांग है तो ये सीट हमारे हक में आनी चाहिए।
आपको लगता है
नहीं, ऐसा भी आ, पता नहीं, इसमें कुछ पता नहीं है। ये भी हो सकता है कि अहमद पटेल की सीट है तो पता है कांग्रेस के लिए एक इमोशनल सीट होगी, तो शायद नेगोशिएशन में ज़्यादा दबाव डाल सके, <laughs> पर कुछ भी हो सकता है। मैंने कहा बहुत बारीकियाँ होती हैं। आ, हम इस इंडिया अलायंस को welcome करते हैं। हमें पता है कि नीड ऑफ the our है, हम जानते हैं कि लोकतंत्र, डेमोक्रेसी को बचाने के लिए अलायंस का रहना और होना बहुत ज़रूरी है। तो मैं उम्मीद रखती हूँ कि सब सही सलाह सलाह मशवरा हो के सही तरीके से सीट शेयरिंग हो जाए। पर इसमें यह भी फिर कहना चाहूँगी कि भरूच कांग्रेस की सीट है, कांग्रेस के साथ रहनी चाहिए।
मतलब पूरी उम्मीद आप लोग ये रख रहे हैं कि भरूच सीट कांग्रेस के खाते में ही आए तो बेहतर रहेगा।
जी, हमारी कांग्रेस की लीडरशिप ने पूरा समर्थन दिखाया है इस पे और अभी भी बातचीत चल रही है। इसका मतलब कांग्रेस इतनी आसानी से देने को तैयार नहीं है, तो इसीलिए होप्स आर अप।